हमारे कई दर्शकों ने ये सवाल पूछा है कि लंबे रूट की जो ट्रेनें होती हैं, जिनके यात्रा का समय 25 से 30 घंटे का या उससे ज्यादा का होता है, उसमें लोको पायलट की ड्यूटी किस तरह से होती है, यानी कि लोको पायलट कितने घंटे तक ट्रेन को चलाते हैं। क्या एक ही लोको पायलट लगातार ट्रेन को चला के ले जाते हैं या बीच में लोको पायलट बदल जाते हैं? तो ये जानने से पहले आपको कुछ बातों के बारे में जानना जरूरी है। जैसा कि आप सभी को पता होगा, ट्रेन के ड्राइवर जो कि लोकोमोटिव को चलाते हैं उन्हें लोको पायलट बोला जाता है। लोको पायलट के साथ एक एएलपी यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट भी साथ में होता है। इन दोनों लोको पायलट की जो ड्यूटी होती है वह शिफ्ट वाली होती है, लेकिन इसके कुछ कंडीशन है जिसे आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। सामान्य भाषा में अगर आपको बताएं कि लोको पायलट की ड्यूटी कितने घंटे की होती है तो इसका सीधा जवाब होगा आठ घंटे की। आठ घंटे के बाद उन्हें किसी दूसरे लोको पायलट को ट्रेन हैंडओवर करनी होगी, लेकिन कई बार ऐसा संभव नहीं हो पाता क्योंकि ट्रेन लेट हो जाती है और आठ घंटे के बाद भी वह उस स्टेशन तक नहीं पहुंच पाते जहां पर लोको पायलट चेंज करने की फैसिलिटीज होती है, क्योंकि किसी बड़े स्टेशन पर ही क्रू लॉबी को बनाया जाता है जहां लोको पायलट चेंज होते हैं और उनके रहने खाने की व्यवस्था होती है। इसलिए लोको पायलट की ड्यूटी के लिए एक क्राइटेरिया बनाया गया है कि 15 दिन में लोको पायलट को 104 घंटे की ड्यूटी करनी होती है। अगर इस 104 घंटों को हम रोज के हिसाब से देखें तो रोज के हिसाब से 7 घंटे की ड्यूटी एक लोको पायलट की औसत ड्यूटी आती है। लेकिन ऐसा फिक्स नहीं होता, किसी दिन इनकी ड्यूटी चार से पाँच घंटे की होती है और किसी दिन 10 से 12 घंटे की भी हो सकती है। लेकिन ओवरऑल पंद्रह दिन में 104 घंटे से ज्यादा काम के घंटे नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा होता है तो वह 104 घंटे के बाद जितने भी घंटे ज्यादा होंगे उतने घंटे का उन्हें ओवरटाइम का पैसा दिया जाता है। यहाँ पर आपको बता दें कि एक समझने वाली बात यह है कि अगर वह ट्रेन को अपने होम टाउन से जहाँ पर वो अपने फैमिली या हॉस्टल में रहते हैं वहाँ से दूसरी जगह ले जाते हैं तो आठ घंटे के बाद जिस स्टेशन पर उन्हें रुकने की व्यवस्था मिलेगी वहाँ पर लोको पायलट को आठ घंटे का रेस्ट दिया जाएगा। मतलब कि आठ घंटे के बाद वह फिर दूसरी ट्रेन को अपने होम टाउन पर वापस लाएंगे। होम टाउन पर पहुंचने के बाद उन्हें 16 घंटे का रेस्ट दिया जाएगा। मतलब कि अब उन्हें अगले 16 घंटे के बाद ही उनकी ड्यूटी लगेगी। अब आपको ये बताते हैं लंबी दूरी की ट्रेनों में यह कैसे मैनेज किया जाता है। मान लीजिए मुंबई तेजस राजधानी मुंबई सेंट्रल से चलती है और नई दिल्ली को जाती है। मुंबई से चलने के बाद वडोदरा जंक्शन पर लोको पायलट चेंज किए जाएंगे। वहां पर मुंबई वाले लोको पायलट रेस्ट लेंगे और वडोदरा वाले लोको पायलट ट्रेन को कोटा जंक्शन तक ले जाएंगे और कोटा वाले लोको पायलट नई दिल्ली स्टेशन तक ट्रेन को ले जाएंगे और आठ घंटे के रेस्ट के बाद वो वापस ट्रेन को नई दिल्ली से कोटा ले जाएंगे। तो कुछ इसी तरह से लोको पायलट की ड्यूटी मैनेज की जाती है। अगर रेलवे से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को सोशल मीडिया में ज़रूर शेयर करें। आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।